हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स 2024 में होने वाला बोर्ड एग्ज़ाम के लिए सबसे इम्पोर्टेंट पेपर है। ये एक प्रकार का 2024 में पूछे जाने वाला वायरल पेपर है। यहाँ पे हम हिंदी का संपूर्ण पेपर हल कराएंगे आप सभी को। देखिए फ्रेंड्स, ये पेपर का जो सेट है डीजे है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपका अनुक्रमांक लिखना होता है ऊपर और यहाँ पे अपना नाम लिखना होता है, ठीक है। यहाँ पे इस पेपर का संपूर्ण हल देखेंगे आप, पहले पेपर देख लीजिए। देखिए पूरा पेपर है। इस पेपर के यहाँ पे हम क्या करेंगे, संपूर्ण हल पूरा आप सभी को कराएंगे। जितने भी क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन को आपको हल कराने वाले हैं, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स जब आपको हिंदी का पेपर मिलेगा तो इसमें आपको जो समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा, ठीक है। और आपका जो पूर्णांक रहेगा सत्तर नंबर का रहेगा। यहाँ पे इसके कुछ निर्देश दिए गए हैं, इस निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जितने भी निर्देश आप पहले निर्देश को सभी बता चुके हैं, आप इन निर्देशों के बारे में जानते हैं। चलिए यहाँ पे इसके हल करते हैं प्रश्न को। देखिए पहला खंड अ है जिसमें आपको बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक एक एक नंबर का प्रश्न रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपका जो पहला नंबर का सवाल है कि रस मीमांसा के लेखक हैं, कितने नंबर का है, एक नंबर का। इसके ऑप्शन को पढ़िए, महादेवी वर्मा, रामचंद्र शुक्ल, निराला या महावीर प्रसाद द्विवेदी है, ठीक है। इस प्रश्न को याद रखिएगा, जो रस मीमांसा के लेखक कौन है, तो रस मीमांसा के लेखक जो हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे जितने भी लांग है, जितने भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, सभी प्रश्न को आपको संपूर्ण हल कराने वाले हैं। आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। या देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि तितली कृति की विधा है, ठीक है। यह आप एक नंबर का प्रश्न है। ऑप्शन है आपका कहानी होगा, ठीक है, या जीवनी होगा। चलिए अगले ऑप्शन को देखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपका अगला ऑप्शन है उपन्यास होगा या नाटक होगा। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि आपका जो सवाल पूछा है महा तितली कृति है, यानी तितली कैसी कृति है, तो तितली जो है एक प्रकार का उपन्यास है। क्या है आपका उपन्यास, जिसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए तीसरा नंबर का, यहाँ ध्यान दीजिएगा तीसरा नंबर क्या है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लेखक हैं, यानी कि आपको बताना है कि जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं किसके लेखक हैं। ऑप्शन है गांधी जी की देन, हिंदी साहित्य का इतिहास के, इंद्रजाल के या हिंदी साहित्य विमर्श के, ठीक है। देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा लिखा गया क्या है आपका, तो गांधी जी की देन। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही होगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए चौथा नंबर का, चौथा नंबर का क्या है आपका सवाल कि साहित्य और कला रचना है, यानी साहित्य और कला किसकी रचना है? ऑप्शन है पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी की, सुमित्रानंद पंत की, भगवत शरण उपाध्याय की या जयप्रकाश भारती की। ठीक है, यहाँ पे देखिए साहित्य और कला, आप याद रखिएगा प्रश्न बोर्ड के एग्जाम बहुत पूछता है कि साहित्य और कला किसकी रचना है। तो ये आपका साहित्य और कला जो है भगवत शरण उपाध्याय की है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। ठीक है, पांचवा नंबर का सवाल देखिए, पांचवा नंबर का आपका क्या है कि शुक्लोत्तर युग के लेखक है, यानी शुक्लोत्तर युग के लेखक इसमें से कौन है। ठीक है, आपको बताना है कि जो शुक्लोत्तर युग है इसके लेखक कौन है। ऑप्शन है रामचरणधर गोस्वामी, चतुरसेन शास्त्री, दौलत राम है या धर्मवीर भारती है। ठीक है, देखिए पांचवा का आपका सही जवाब होगा शुक्लोत्तर युग के लेखक कौन है, चतुरसेन शास्त्री जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न देखिए, छठवां नंबर का क्या है आपका कि रीतिकालीन कवि कौन है। ठीक है, यानी रीतिकालीन कवि कौन है? ऑप्शन है केदार भट्ट जी हैं, जायसी है और पद्माकर है या कृष्णा दास है। देखिए यहाँ रीतिकालीन कवि कौन है, तो रीतिकालीन जो कवि है पद्माकर जी हैं। तो इस प्रश्न का देखिए पद्माकर जी का सी वाला ऑप्शन, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा कि रीतिकालीन कवि कौन है, पद्माकर जी हैं। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिए, जितने भी प्रश्न है फ्रेंड्स आप सभी को एकदम डिटेल में हल कराने वाले हैं, आप लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा और इस प्रश्न पत्र को हल करके जरूर जाइएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे सातवां नंबर का कि छत्रसाल दशक के रचयिता है, यानी छत्रसाल दशक के रचयिता कौन है? ऑप्शन है मतीराम है, भूषण जी हैं, घनानंद है या हरिऔध है। ठीक है, देखिए छत्रसाल दशक के रचयिता कौन है, तो छत्रसाल दशक के रचयिता आप याद रखिएगा भूषण जी हैं। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। अगला नंबर देखिए आठवां नंबर का क्या है आपका, तार सप्तक के संपादक कौन है, यानी तार सप्तक जो है उसके संपादक कौन है। ठीक है, ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए, सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन या अज्ञेय ये है, या नरेंद्र शर्मा जी हैं, या भगवत भ, भ, भवानी प्रसाद मिश्रा हैं या केशव हैं। देखिए यहाँ तार सप्तक के संपादक जो है सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन है, जिसे हम अज्ञेय के नाम से भी जानते हैं। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। ठीक है, अब अगला नंबर का सवाल देखिए क्या है आपका, नौवां नंबर का ध्यान दीजिएगा, सुमित्रानंद पंत। ठीक है, यहाँ पे क्या है, सुमित्रानंद पंत की रचना है। ऑप्शन है ज्ञानदीप है, युगवाणी है, प्रेम वाटिका है या छड़दा है। ठीक है, यहाँ सुमित्रानंद पंत की कौन सी रचना है, तो आपको क्या बताना है, सुमित्रानंद की रचना। तो सुमित्रानंद पंत के द्वारा जो रचित किया गया है तो युगवाणी है। क्या है आपका युगवाणी, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। अगला नंबर देखिए स्मृति के, स्मृति की रेखाएं साहित्य की विधा है, ठीक है, स्मृति की रेखाएं साहित्य की विधा है। ऑप्शन है जीवनी एक है, भेंट वार्ता है, संस्मरण है या नाटक है, ठीक है। यहाँ पे बताना है कि नाटक है कि क्या है। देखिए दसवां का आपका सही जवाब क्या होगा कि स्मृति की रेखाएं एक प्रकार की क्या है, संस्मरण है। स्मृति की रेखाएं क्या है, एक प्रकार का संस्मरण है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे अगला नंबर सवाल ध्यान दीजिएगा कौन सा है आपका। देखिए यहाँ पे अगला नंबर का ग्यारह नंबर का सवाल देखिए, ठीक है। करुण रस का अस्थायी भाव क्या है, ठीक है। देखिए यहाँ करुण रस पूछा है, ऑप्शन है भय होगा, निर्वेद होगा, विस्मय होगा या शोक होगा, ठीक है। तो करुण रस का जो अस्थायी भाव होता है क्या होता है, शोक होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा, ठीक है। बारहवां नंबर का देखिए, पीपर पात सरिस मंडोला में अलंकार बताना है आपको ना, कि पीपर पात सरिस मंडोला में अलंकार कौन सा है। देखिए ऑप्शन है उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, रूपक अलंकार होगा या उपमा होगा या यमक होगा। तो पीपर पात सरिस मंडोला में आपका एक प्रकार का उपमा अलंकार है। तो इस प्रश्न का जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला तेरहवां नंबर का सवाल देखिए क्या है कि सूनी केवट के बैन प्रेम लपेटे अटपटे बिसरे करुणा ऐन चितई जानकी लखन तनु। उपयुक्त पंक्ति में आपको छंद बताना है कि छंद क्या है, कौन सा है। रोला है इसमें, सोरठा है, सवैया है या कुंडलिया है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। देखिए क्या है, सूनी केवट के बैन प्रेम लपेटे अटपटे बिसरे करुणा ऐन चितई जानकी रखन तनु। इसमें जो है आपका सोरठा है, क्या है, कौन सा है, सोरठा। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। अगला देखिए चौदह नंबर का सवाल क्या है आपका कि अनुचर शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग बताना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन अन होगा, अनु होगा, अ होगा, आ होगा। देखिए उपसर्ग का मतलब होता है जो शब्द दिया रहता है उसके प्रारंभ में कोई शब्द मतलब कोई अक्षर या कोई शब्द कौन सा जुड़ा होता है। यहाँ पे देखें अनुचर में देखेंगे तो अनु प्लस चर होगा ना, अनु प्लस चर। तो यहाँ पे क्या जुड़ा है आपके स्टार्टिंग में, अनु जुड़ा है। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का आपका सवाल क्या है, यहाँ पे पंद्रहवां नंबर का सवाल, ठीक है। देखिए प्रत्यय के प्रकार होते हैं, ठीक है। ऑप्शन है दो होगा, चार होगा, पाँच होगा या तीन होगा। तो प्रत्यय का टोटल दो प्रकार है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। सोलहवां नंबर का नाम, सोलहवां नंबर देखिए, वेद पुराण में समास है। आपको वेद पुराण में समास बताना है कि कौन सा समास होगा, द्विगु समास, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास या तत्पुरुष समास। देखिए इस प्रकार का जब चिन्ह लगा रहता है दो शब्दों के बीच में तो उसमें हमेशा द्वंद्व समास होता है ना। इसमें कौन सा समास होता है, द्वंद्व। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। सत्रह नंबर का देखिए सवाल क्या है आपका कि प्रमोद शब्द का तत्सम रूप है, यानी प्रमोद शब्द का आपका तत्सम बताना है, तत्सम मतलब होता है शुद्ध रूप बताना है। ऑप्शन है प्रिमोद है, प्रमुद है, प्रमोद है या प्रमाद है। ठीक है, यहाँ पर इसका शुद्ध रूप क्या होगा? तो प्रमोद का शुद्ध रूप प्रमोद इस तरह लिखा जाता है ना, इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, प्रमोद। ठीक है, अगला नंबर देखिए, अट्ठारह नंबर का सवाल क्या है आपका कि इत्यादि में संधि है, यानी इत्यादि में बताना है कि कौन सी संधि आपका आएगा। यण संधि होगा, गुण संधि होगा, वृद्धि संधि होगा या चतुस्व संधि होगा। तो इत्यादि में देखिए आपकी संधि याद रखिएगा, इत्यादि में जो आपका संधि होता है यण संधि होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा ना। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा, ए ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका, उन्नीसवां नंबर का। देखिए यहाँ पे उन्नीस नंबर का है, फलेन शब्द का वचन एवं विभक्ति बताना है कि फलेन में कौन सी फलेन में कौन सा वचन होगा और कौन सी विभक्ति होगा। देखिए ऑप्शन है द्विवचन चतुर्थी विभक्ति होगा, एक वचन पंचमी विभक्ति होगा, बहुवचन षष्ठी विभक्ति होगा, एक वचन तृतीय विभक्ति होगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए फलेन जो होता है, फलेन में आपका एक वचन होता है, तृतीय विभक्ति के अंतर्गत आता है। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे बीसवां नंबर का देखिए, अपठम धातु का वचन एवं पुरुष बताना है कि अपठम जो है उसमें कौन सा धातु है और कौन सा वचन है और कौन सा पुरुष है। ठीक है, यहाँ पे देखिए इसका क्या हो जाएगा कि अपठम में जो होता है एक वचन होता है, उत्तम पुरुष होता है, यानी एक वचन उत्तम पुरुष है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, देखिए यहाँ पे खंडबा यहाँ से स्टार्ट होता है। ठीक, यहाँ पे पहले आप सवाल को पहले पढ़िए, फिर इसका आपको बताते हैं कि इसका आंसर कैसे लिखना है और इसका आंसर होगा क्या। पूरा डिटेल में पूरा आपको हल करा रहे हैं पेपर, आप लास्ट तक वीडियो को देखिए, यही पेपर आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है। देखिए क्या है कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। आपको तीन प्रश्न का उत्तर देना है। पहले इस गद्यांश को आपको यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना है। देखिए क्या है, मित्रता के लिए यह आवश्यक नहीं है कि दो मित्र एक ही प्रकार के कार्य करते हों या एक ही रुचि हो। इसी प्रकार प्रकृति और आचरण की समानता भी आवश्यक नहीं है। दो भिन्न प्रकृति के मनुष्यों में बराबर प्रीति और मित्रता रही है। ठीक है, जो यहाँ पे अंडरलाइन है इसका क्या करना है, अपने व्याख्या करना है। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे आप, पहले प्रश्न देखिए, यहाँ पे आपका टोटल छः नंबर है, यहाँ पे तीन प्रश्न पूछा गया, प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का है ना, प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का है, दो नंबर का है। यहाँ पे आपका पहला नंबर का प्रश्न है कि प्रस्तुत अवतरण के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। ठीक है, चलिए इसका आंसर आपको बताते हैं कैसे लिखना है बोर्ड के एग्जाम में। देखिए इसका पूरा संदर्भ आप लिखेंगे, कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित मित्रता पाठ का नाम क्या है? मित्रता शीर्षक नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, इसका पूरा संदर्भ लिखना है या पाठ का नाम लिखना रहेगा तो मित्रता हो गया और लेखक कौन, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी लिखना है। इसके बाद क्या करना है, देखिए प्रश्न को पहले देखिए, यह हो गया। दूसरा है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, या रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहेगा तो कैसे आपको करना है, यहाँ पे देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या। प्रस्तुत अंश में लेखक का कहना है कि मित्रता के लिए आवश्यक नहीं है कि दोनों मित्रों का कार्य अथवा पसंद नापसंद एक समान हो, साथ ही दोनों मित्रों का स्वभाव एवं व्यवहार भी भिन्न हो सकता है। तो ये रेखांकित अंश की जितना रेखांकित अंश है उसका व्याख्या इस प्रकार से आप कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें अगला प्रश्न क्या पूछा आपसे कि प्रस्तुत गद्यांश में लेखक का क्या कहना है, ठीक है। प्रत्येक देखिए ये भी दो नंबर का है, जितना पता है लिखेंगे दो नंबर मिलेगा, इस पर व्याख्या करेंगे दो नंबर मिलेगा, इसको आंसर लिखेंगे दो दो नंबर मिलेगा। टोटल कितने नंबर का ये है, छः नंबर का है। यहाँ पे देखिए आप अब कह रहा है कि रामधीर मतलब रामधारी सिंह दिनकर एवं शांत स्वभाव के थे, जबकि लक्ष्मण उग्र तथा उद्धव स्वभाव के थे। इसमें क्या इसका कहा गया है कि रेखांकित अंश की व्याख्या के प्रस्तुत में क्या कहा गया है, इसके बारे में आप लिख देंगे, ठीक है। तो इस प्रश्न का इस प्रकार से आपको आंसर देना था, समझ में आ गया ना। चलिए अब देखते हैं अगले नंबर के प्रश्न को, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। तो इस प्रकार से यदि आप लिखते हैं तो आपको क्या मिलेगा, दो दो चार, टोटल छः नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स ये अथवा में है, ये क्या है आपका अथवा में। यदि आप इसका आंसर लिख लेते हैं तो आपको इसके आंसर लिखने की ज़रूरत नहीं है, समझ में आ गया ना। चलिए अब अगले नंबर के सवाल को देखते हैं कि अगला नंबर का सवाल किस प्रकार से आपसे पूछा गया है, ठीक है। देखिए यहाँ पे अगला नंबर का सवाल क्या है, ये भी आपका टोटल छः नंबर का, इसमें भी तीन प्रश्न पूछा गया, प्रत्येक दो दो नंबर का है। दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर आपको देना है। यहाँ पे आपको क्या करना है, निर्गुण कौन देश को बासी, मधुकर कई समुझाई सह दे बुझती साँच न हासी, को है जनक कौन है जननी, कौन नारी को दासी, कैसे बरन भेष है कैसो की ही राम रस में अभिलाषी, ठीक है। पावेगी पुनि किया आपनो जौरे कर, करेगो गासी, सुनत मौन है रहियो बावरी, सूर सबे माती नासी। यहाँ सूर से ही आप पहचान कर सकते हैं कि किसने लिखा है, ठीक है, सूरदास ने लिखा है। किसने लिखा है, सूरदास ने। इसमें भी करना है उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखना है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, निर्गुण ब्रह्म के वर्णन में क्या कठिनाई व्यक्त की गई है, ठीक है। चलिए इसके आंसर का देखते हैं।
देखिए इसका आंसर में क्या लिखेंगे, इसका क्या ना संदर्भ लिखना है। तो देखिए संदर्भ कैसे लिख सकते हैं कि प्रस्तुत पद सूरदास द्वारा रचित सूर सागर से उद्धृत है, ठीक है। इस तरह भी आप इसके संदर्भ को लिख सकते हैं शॉर्टकट में कि सूरदास द्वारा रचित किया गया है और किस कौन सा चैप्टर का नाम है, सूर सागर, ठीक है। अब यहाँ पे जो दिया गया है उसके रेखांकित अंश की जो व्याख्या करना कैसे करेंगे। हे उद्धव जी, मैं आपको सौगंध देकर पूछती हूँ, हंसी नहीं करती, आप हमें यह समझाकर बतला दीजिए कि आप जिस निर्गुण ब्रह्म की चर्चा कर रहे हैं वे किस देश के रहने वाले हैं, ठीक है। अब तीसरा प्रश्न आपसे पूछा था कि पद्यांश में ब्राह्मण के बारे में पूछा गया था ना। देखिए यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, गोपिकाएं निर्गुण ब्रह्म के वर्णन की कठिनाई व्यक्त कर रही है कि वह किस देश के रहने वाला है, उसके माता पिता कौन है, उसके रंग रूप कौन सा है। ये उसका क्या है कि आपका कि वो जो ब्राह्मण है उसकी कठिनाई के बारे में पूछा गया है। फिर इसके बाद में पद्यांश में मधुकर जो है शब्द का उद्योग के लिए प्रयुक्त किया गया है, मतलब मधुकर किसके लिए प्रयुक्त किया गया है, तो उद्योग के लिए प्रयुक्त किया गया है। तो इस तरह आप इसका क्या कर सकते हैं, पूरा डिटेल में हिंदी लिख सकते हैं, ठीक है। व्याख्या भी कर दिए, संदर्भ लिख दिए और मधुकर शब्द का यहाँ पे आप इसका आंसर भी दे दिए। तो इस प्रकार से यहाँ पे क्या करना था, इसका आंसर देना था आपको, ठीक है। देखिए इसमें जो कठिनाई पूछा गया था इस कठिनाई के बारे में बता दिया आप, रेखांकित अंश की व्याख्या कर दी और संदर्भ। टोटल इस पर दो नंबर मिलेगा, दो नंबर इस पर मिलेगा, दो नंबर इस पर, टोटल छः नंबर आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो कठिनाई के ब्राह्मण के कठिनाई के बारे में बताई दिए हैं कि वो किस देश का है, कहाँ का रहने वाला है, रंग रूप कैसा है, इसके बारे में उसकी कठिनाई व्यक्त करता है और ये इसका रेखांकित अंश की व्याख्या कर दी है। अब देखिए यदि यह प्रश्न आप कर दिए हैं तो यहाँ पे अथवा में दिया है, तो इस प्रश्न को आप चाहें तो तो दोनों प्रश्न में से सिर्फ एक ही प्रश्न करना था, तो आपको ये प्रश्न आपको हल करवा दिए हैं, तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। फिर भी इसे आप देख लीजिए, इसको पढ़ लीजिएगा। चींटी को देखा वह सरल विरल काली रेखा, तमके तागे सी जो हिलडुल, चलती लघुपत पल पल मिलजुल, वह है पिपीलिका पाती, देखो ना किस भांति काम करती वह सतत। तो इसमें क्या करना है आपको कि इसका भी रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, ठीक है। आपको प्रश्न देख, पूरा दिखा देते हैं आपको, ठीक है। देखिए यहाँ पे प्रश्न देख लीजिए आप, यहाँ पे देख लीजिए क्या करना है इसमें कि उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ संदर्भ लिखना है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। कवि वह है पिपीलिका पाती के द्वारा जीवन के किस संदर्भ के प्रति संकेत किया गया है, तो इसमें इसका आंसर देना है आपको, समझ में आ गया ना। चलिए अगले नंबर के प्रश्न को देखते हैं।
देखिए आपका तीसरा नंबर का सवाल क्या है कि दिए गए संस्कृत गद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। टोटल पाँच नंबर का है, ठीक है। यदि आप संदर्भ लिखते हैं तो दो नंबर और इसके हिंदी में अनुवाद करते हैं तो उस पर तीन नंबर। टोटल आपको कितना नंबर मिलने वाला है? पाँच नंबर। देखिए वाराणसी सुविख्याता प्राचीन नगरी इयं विमल सलिल तरंग्या गांग्या कूले स्थित अस्य घटनानां वलयाकृति पंक्ति धवलयाम चंद्रिकायाम बहुरास्ते। इन पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना है। इसको पढ़ने के बाद इसका संदर्भ लिखना है और इसका क्या करना है, हिंदी में अनुवाद करना है। चलिए इसका आंसर देखते हैं आपको कैसे लिखना है बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। देखिए इसका संदर्भ लिखना है तो कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत संस्कृत गद्य आवरण हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत संग्रहित वाराणसी नामक पाठ से अवतरित किया गया है। इस अवतरण में वाराणसी में गंगा के घाट को घाटों की सुंदरता का वर्णन किया गया है। तो सीधे किस पाठ से लिया गया, वाराणसी। तो इसका क्या करेंगे, इस तरह संदर्भ लिख देंगे, टोटल इस पर दो नंबर मिल जाएगा। और इस रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे करेंगे, वाराणसी बहुत प्रसिद्ध प्राचीन नगरी है। यह स्वच्छ जल तरंगों वाली गंगा के किनारे किनारे पर स्थित है। इसके घाटों की गोलाकार पंक्ति सफ़ेद चांदी में बहुत सुशोभित होती है। असंख्य यात्री दूर दूर देशों से यहाँ आते हैं और इसके घाटों की शोभा देखकर इसकी बहुत प्रशंसा करते हैं। इस तरह आपको क्या करना था, इसकी व्याख्या करना था और इस तरह इसका संदर्भ लिखना था, ठीक है। देखिए प्रश्न जो आपका था इस तरह क्या करेंगे, लिखेंगे यदि तो आपको टोटल पाँच नंबर अदम पूरा मिल जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका क्या करना था, आपको आंसर देना था, ठीक है। जैसे बताएं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा, इन प्रश्नों को एक जगह जरूर लिखिए, लिख लीजिए। यहाँ पे देखिए अथवा में दिया है, ये प्रश्न का आंसर दे दिए तो इसका देने की आपको आवश्यकता नहीं, इसको छोड़ देना है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए चौथा नंबर का आपका सवाल क्या है, यहाँ पे चौथा नंबर देखिए, दिए गए संस्कृत पद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। टोटल पाँच नंबर का, दो नंबर संदर्भ पे मिलने वाला है आपको और तीन नंबर क्या है, इसका हिंदी में अनुवाद करेंगे तब मिलेगा। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ भी दो प्रश्न दिया है, इसमें से जो प्रश्न का आंसर आप देना चाहें दे सकते हैं आसानी से, ठीक है। देखिए आपका है आपदो दुर्गामी च साक्षरो न च पंडित अमुख स्फुट वक्ता च यो जानाति स पंडित, अथवा में दिया है, इसको इन दोनों में से किसी एक का आंसर दे सकते हैं, जिसका एक का आंसर देना होगा दे लीजिएगा। चलिए आपको एक का आंसर बताते हैं किस तरह आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना है। देखिए आपको यहाँ पे अथवा वाला करा रहे हैं, ठीक है। ये वाला प्रश्न का आपको क्या कर रहे हैं कि संदर्भ बताएंगे और हिंदी में अनुवाद करेंगे। जैसे बता रहे हैं इसको एक जगह लिख लीजिए, देखिए कैसे लिखना है आपको। यहाँ पे देखिए संदर्भ है ना, संदर्भ कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक, देखिए यहाँ पे हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत जीवन सूत्रावली, ये पाठ का नाम है जीवन सूत्रावली नामक पाठ से अवतरित है। इसमें अन्न, धन और सुख की उत्तमता बताई गई है। अब इसका जो है ये दोनों लाइन का क्या करना था आपको, हिंदी में अनुवाद करना है। देखिए हिंदी में अनुवाद कैसे करेंगे, धान्यों में उत्तम क्या है, धनों में उत्तम क्या है, लाभों में उत्तम क्या है और सुखों में उत्तम क्या है, ये इसका हिंदी में अनुवाद हो जाएगा। तो इस तरह हिंदी में यदि अनुवाद करते हैं, देखिए कितने कम लाइनों में आपको हिंदी में अनुवाद किया गया है। तो इस तरह आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखेंगे तो आपको टोटल इस पर कितने नंबर मिलने वाले हैं, पाँच नंबर टोटल मिलने वाले हैं, ठीक है। देखिए इस पर टोटल आपको पाँच नंबर जैसे बताएं उस तरह लिखते हैं, पाँच नंबर मिल जाएगा। देखिए अगला पाँचवां नंबर का क्या है, देखिए पाँचवा है कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है। इस पर टोटल तीन नंबर मिलने वाले हैं। देखिए तुमुल खंड काव्य, देखिए जो गाजीपुर जिला के जितने भी छात्र हैं, बता देते हैं गाजीपुर जिले के जितने भी छात्र हैं उन छात्रों को इसमें से जो खंड काव्य हल करना है वो हल करना है मुक्तिदूत। क्या हल करना है, मुक्तिदूत। इसके अलावा जितने भी खंड काव्य मिलेंगे उसको छोड़ देना है। जैसे यहाँ पे देखिए तुमुल है ना खंड काव्य, तो इसको आपको छोड़ देंगे। क्या करेंगे, आपको छोड़ना है। यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, यहाँ ध्यान दीजिएगा। देखिए तुमुल खंड काव्य इसको छोड़ देना है, आपको नहीं करना। अग्र अग्रपूजा खंड काव्य, यानी यहाँ से आपको इस प्रश्नों में देखिए जैसे कर्ण है, ज्योति है, सब छोड़ना है आपको। ये सब प्रश्न नहीं बोर्ड के एग्जाम में करना रहता है, ये भी छोड़ना है आपको। मातृभूमि के लिए मेवाड़ मुकुट, जय सुभाष, और ये सब जितने भी प्रश्न हैं ये सभी प्रश्न आपको छोड़ देने, ये सभी प्रश्न नहीं करना है, सीधे सीधे आपको मुक्तिदूत करना है, ठीक है। चलिए आपको मुक्तिदूत दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे देखिए ये वाला प्रश्न आपको करना होगा जो गाजीपुर जिले के जितने भी छात्र हैं। देखिए मुक्तिदूत खंड काव्य के नायक का चित्रांकन करना है, या इन दोनों, देखिए यहाँ दो प्रश्न दिए, इन दोनों में से सिर्फ एक करना है, चाहे पहला वाला कीजिएगा चाहे दूसरा वाला कीजिएगा। मुक्तिदूत खंड काव्य के द्वितीय सर्ग की कथा वस्तु लिखना है, ठीक है। तो दोनों में से जो प्रश्न आपको याद होगा वही प्रश्न आपको करना है। चलिए इसे, चलिए इसमें से आपको एक प्रश्न हल कराते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा इसका हल क्या होगा। इसमें हमको आपको ये पहला वाला प्रश्न करा रहे हैं कि मुक्तिदूत खंडकाव्य के नायक का चरित्र चित्रण करवा रहे हैं आपको ना। ये दोनों प्रश्न आप याद कर लीजिएगा, दोनों में से एक ही करना रहता है, जो प्रश्न याद हो आपको पहला हल करा रहे हैं। चलिए देखिए यहाँ पे क्या है आपका, यहाँ ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे महात्मा गांधी जी का हम चरित्र चित्र आपको करा रहे हैं, ठीक है। देखिए गांधी जी का अवतरण भारत की ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व की महान घटना है। अपने गरिमा एवं अलौकिक चरित्र बल से गांधी जी संपूर्ण विश्व को प्रभावित करके युग पुरुष कहलाए। मुक्तिदूत महात्मा गांधी जी के इसी पावन चरित्र के प्रति कविवर डॉक्टर राजेंद्र मिश्र की एक महत्वपूर्ण काव्यांजलि है। इस खंडकाव्य के नायक गांधी जी हैं, ठीक है। प्रस्तुत, ठीक है, प्रस्तुत खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी के चरित्र में निम्नलिखित विशेषताएं हैं। अब इनकी विशेषताएं कौन सा, देखिए आपको पहला लिख दीजिएगा दिव्य पुरुष है थे, हरिजनों के उद्धारक थे, ठीक है, मातृभक्त थे। इस तरह आप क्या करेंगे, इसके चरित्र चित्र आपको महात्मा गांधी जी के बारे में आपको लिखना रहेगा, विशेषता रहेगा। सिर्फ आप जो हेडिंग डाला गया वह हेडिंग आप उसमें डाल दीजिएगा। तो इस प्रकार से आप यदि लिखते हैं तो आपको इसमें कितना नंबर मिलने वाला, टोटल तीन नंबर मिलने वाला है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं।
देखिए इसमें से करते हैं तो आपको टोटल तीन नंबर मिलेगा। तो इसमें से आपको ये वाला प्रश्न करा दिए हैं। अब देखिए छठवां नंबर का क्या आपका प्रश्न है, निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी किसी एक रचना का नाम का उल्लेख करना है। ठीक है, यहाँ पे तीन जीवन परिचय, इन तीनों में से किसी एक का ही आपको जीवन परिचय लिखना रहेगा। जैसे जयशंकर प्रसाद जी का, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या भगवती शरण उपाध्याय, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय आपको लिखना है। ठीक है, चलिए देखिए जीवन परिचय आपको कैसे लिखना है बता देते हैं। देखिए यहाँ पे जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय है, आप कैसे लिखेंगे तो पहले इसमें स्मरणीय तथ्य जो यहाँ बगल में बना के इसके जैसे जन्म कब हुआ, तीस जनवरी, इस तरह करके मृत्यु कब हुआ, जन्म स्थान, शिक्षा, उनके पिता का नाम, उनकी प्रमुख रचना, ये लिख देते हैं तो आपको इस पर टोटल पाँच नंबर मिलता है। ठीक है, फिर इसके बाद जो ये लिखे हैं तो इसको अपने शब्दों में इसे जीवन परिचय लिख सकते हैं कि बाबू जयशंकर प्रसाद का जन्म काशी के एक प्रतिष्ठित वैश्य परिवार में तीस जनवरी अठारह सौ नवासी ईस्वी को हुआ था। इनके पिता श्री देवी प्रसाद सुगनी साहू के नाम से प्रख्यात थे। तो इसका जिस प्रकार से यहाँ पे लिखा गया इस प्रकार से आप पूरा इनका जीवन परिचय लिख सकते हैं। देख लीजिए यहाँ पर पूरा जीवन परिचय इनका है। ये इस प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में इसको पूरा इस तरह लिख लीजिएगा कि उनकी रचनाएं क्या है, कहानी क्या है, उपन्यास क्या है, निबंध काव्य, इस तरह लिखते हैं। टोटल पाँच नंबर इस पर आपको मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपका ख वाला प्रश्न है कि निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय दीजिए और उनकी प्रमुख रचना का नाम उल्लेख कीजिए। यहाँ भी क्या करना, तीन दिया, जैसे तुलसीदास, महादेवी वर्मा, राम नरेश त्रिपाठी। इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय अपने शब्दों में लिखना है, जैसे बताएं इसी तरह आपको लिखना रहेगा। अब यहाँ पे सातवां नंबर का देखिए प्रश्न क्या है आपका, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। जो इस प्रश्न पत्र में ना आया उस श्लोक को लिखेंगे, टोटल इस पर दो नंबर का आपको मिलना है। देखिए श्लोक मतलब क्या होता है आपको बता देते कैसे श्लोक होते हैं। ठीक है, देखिए ये आपका श्लोक होता है, इसे लिखना रहता है आपको बोर्ड की एग्जाम। जैसे आपको याद है, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु माँ कश्चित दुखभात भवेत। यदि इतना आप मौखिक लिख देते हैं बोर्ड के एग्जाम में तो टोटल इस पर दो नंबर आपको मिल जाएगा। समझ में आ गया ना? तो इस प्रकार से इसको लिखना रहेगा। ठीक है, ये हो गया आपका श्लोक, तो इतने आपको लिखना रहेगा बोर्ड के एग्जाम में। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न किस प्रकार से आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है, देखिए अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे इसका आंसर भी साथ में लिख दिए हैं आप सभी के लिए। निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। यहाँ चार प्रश्न है, चार में से दो का ही देना है। एक प्रश्न का आंसर देते हैं दो नंबर, अगले प्रश्न का आंसर देते हैं दो नंबर, टोटली चार नंबर का रहता है। आपको चारों प्रश्न का यहाँ पे आंसर लिखे हैं। देखिए क्या है पहला, श्वेत केतु काश्यप पुत्र आसीत, इसका उत्तर आपका हो जाएगा श्वेत केतु काश्यप पुत्र आसीत के आंसर संस्कृत में ही देना आपको। देखिए कैसे देंगे, अरुणस्य सुप्रसिद्ध पौत्र श्वेत केतु आसित, इसका आंसर ये हो जाएगा, इसको लिख लीजिए आप। अगला प्रश्न है विश्वेस्य श्रेष्ठ का, उत्तर इसका हो जाएगा विश्वेस्य श्रेष्ठ ईश्वर, यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका आंसर ईश्वर अस्ति। ठीक, अगला प्रश्न है, आतुरस्य मित्रम क आ भवति, इसका हो जाएगा देखिए भिषक, देखिए ये इसका आंसर हो जाएगा भिषक आतुरस्य मित्र अस्ति, ठीक है। अगला चौथा नंबर का देखिए, चंद्रशेखर स्वपितु नाम किम अकथयत, इसका आंसर लिखना था कि चंद्रशेखर स्वपितु नाम किम स्वतंत्रता इति अकथयत, क्या नाम था उनका? स्वतंत्रता के नाम से जाना जाता चंद्रशेखर आजाद को। तो इन चारों प्रश्नों में से आपको सिर्फ दो ही प्रश्न करना था, यहाँ पे आप सभी को चारों प्रश्न बताना था, चारों में से कोई दो प्रश्न आप हल कर लीजिएगा, ठीक है। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं कि आप देखिए अगला प्रश्न क्या है आपका नौवां नंबर का, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि नौवां क्या है आपका। देखिए निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है, टोटल नौ नंबर का मिलेगा आपको। देखिए आपको यहाँ पे टोटल पाँच दिया है, अब पाँच में से सिर्फ एक ही करना है। स्वच्छ भारत अभियान के बारे में जानते हैं तो इसके बारे में लिखिए, ठीक है, निबंध लिखिए। विज्ञान वरदान या अभिशाप है, पर्यावरण प्रदूषण की समस्या और समाधान पर लिखिए, जनसंख्या वृद्धि की समस्या और समाधान पर लिखिए, विद्यार्थी के जीवन में खेल का महत्व लिखिए। तीन चारों में से किसी एक के बारे में ही जीवन परिचय लिखना है। चलिए आपको दिखाते हैं कि पर्यावरण प्रदूषण की समस्या और समाधान के बारे में आप कैसे जीवन परिचय बोर्ड के एग्जाम में लिखना है, ठीक है। देखिए आपको पर्यावरण प्रदूषण पर निबंध लिखना है तो इस प्रकार से लिखिए पर्यावरण प्रदूषण, ठीक है। इसके कुछ संकेत बिंदु आप लिख लीजिएगा। यहाँ पे संकेत बिंदु, संकेत बिंदु में जैसे आप भूमिका पे लिखेंगे, प्रदूषण के प्रकार और कारण लिख लीजिए, प्रदूषण से होने वाली हानियाँ, प्रदूषण को रोकने के उपाय, उपसंहार, इतने आप हेडिंग के तौर पर बना लीजिए। अब देखिए इसे लिखेंगे कैसे, आप इसकी भूमिका डालेंगे और लिखेंगे आप प्रदूषण का अर्थ वायुमंडल या वातावरण का दूषित होना, ठीक है। पृथ्वी पर उपस्थित जीवों के लिए असंतुलित वातावरण की आवश्यकता है जिसमें हर तत्व एक निश्चित मात्रा में उपस्थित रहता है। यदि इनमें से जरा सा भी असंतुलन हो जाए तो वातावरण विषैला हो जाता है, यही प्रदूषण कहलाता है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हेडिंग डाल बनाएंगे आपको प्रदूषण के प्रकार में। प्रदूषण निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं, जैसे जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण। इसके अलावा आप बहुत से प्रदूषण के नाम जानते होंगे, सभी को लिख दीजिएगा जितने प्रदूषण के बारे में जानते हैं। अब प्रदूषण के कारण क्या है, तो वही जो आप हेडिंग बनाए वही जल प्रदूषण क्यों होता है, कैसे होता है, उसके बारे में लिख दीजिएगा। जैसे जल प्रदूषण मुख्यतः नदियों, समुद्र तथा अन्य जलाशयों में उद्योग और शहरों की अन्य गंदी नलियों की प्रदूषित जल से मिलने से होता है, ठीक है, इस प्रकार से लिखिएगा। देखिए इस तरह आप अगला हेडिंग वायु प्रदूषण बना के वायु प्रदूषण के बारे में देखिए लिख लीजिए, इसे आप इस तरह लिख लीजिएगा। फिर ध्वनि प्रदूषण, देखिए ध्वनि प्रदूषण बनाइए हेडिंग, इसको ध्वनि प्रदूषण के बारे में इस प्रकार लिख सकते हैं। अगला है प्रदूषण से होने वाली हानि है, जो प्रदूषण से होने वाली कौन कौन सी हानि है, तो प्रदूषण से होने वाली हानि है जैसे प्रदूषण हमारे शरीर पर बुरा प्रभाव डाल रहे हैं, क्योंकि जब हम सांस लेते हैं तो हवा में फैले हुए जहरीले सूक्ष्म कण शरीर में घुस जाते हैं, जिससे अलग अलग तरह की खतरनाक बीमारियाँ जैसे आपको कैंसर, दिल का रोग, सांस की तकलीफ, आँखों की जलन और एलर्जी आदि होने का खतरा पैदा हो जाता है। फिर इसके बाद लिखेंगे कि इसलिए आज नहीं तो कल अगर प्रदूषण ऐसा ही रहा तो धरती पर मनुष्य का अस्तित्व रहना मुश्किल हो जाएगा। इसके बाद और सब हेडिंग बना के आप देखिएगा। देखिए इस पर इसके बाद लिख सकते हैं प्रदूषण को रोकने के आपके क्या उपाय हैं। तो प्रदूषण को रोकने के निम्नलिखित उपाय आप डाल सकते हैं हेडिंग के तौर पे। देखिए, वृक्षों की कटाई पर नियंत्रण करके, कल कारखानों को नगरों से दूर स्थापित करके, अधिक वृक्ष लगाकर, प्रदूषण मल को नष्ट करके, धुआं रोधी वाहनों का प्रयोग करके, फैक्ट्रियों शहरों से दूर लगा के, इस प्रकार से आप प्रदूषण को रोक सकते हैं। फिर लास्ट में इसका उपसंहार क्या है, प्रकृति से ही हमारे जीवन उत्पन्न होता है और हमारे जीवन की रक्षा होती है, और स्वस्थ प्रकृति से ही हमारा जीवन भी स्वस्थ और सुखी बनता है। अतः हमारा यह कर्तव्य है कि अपने छोटे स्वा-, स्वार्थों के लिए प्रकृति को दूषित न करें, ताकि पृथ्वी पर जीवन हमेशा चलता रहे। इस प्रकार से पूरा क्या करना था आपको, इसका आंसर लिखना था। यहाँ पे आपके जितने भी प्रश्न हिंदी के थे उसका संपूर्ण आपको हल करा है। सभी प्रश्नों के एक जगह लिख के आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए। इन्हीं में से जो दिया, दिया है प्रश्न, इन्हीं में से आपके बोर्ड के एग्जाम में मैक्सिमम आता है। तो इस प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, जिससे आप 2024 के बोर्ड में, बोर्ड के एग्ज़ाम में मैक्सिमम नंबर प्राप्त कर सकें। ठीक है, तो इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट का आप सभी को वायरल पेपर करा रहे हैं, तो आप सभी पेपरों को ज़रूर डेली बाय डेली हल किया कीजिए। ठीक है, अभी तक आपको मैथ, विज्ञान, हिंदी के कई पेपर आप सभी को बता चुके हैं, उन पेपरों का संपूर्ण हल आप जरूर देख लीजिए। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।